Friends welcome to my channel. और आज हम जो कल हमने लास्ट वीडियो थी जो महाजनपद की बनाई थी उसको पूरा करेंगे। उसका ये पार्ट टू है, क्योंकि उसके अंदर सारे टॉपिक मैं कंप्लीट जो है कवर नहीं कर पाया था, तो उन्हीं पॉइंट को मैं आज कंप्लीट करूँगा। तो हम रिपब्लिकन जो सिस्टम था राज्यों का, जो महाजनपद थे उनके बारे में हम पढ़ रहे थे, तो उसी टॉपिक को आज मैं पूरा कवर करूँगा। इसमें हम पहला पॉइंट देखते हैं कि रिपब्लिकन राज्यों की अवधारणा ऋग्वैदिक काल की गण व्यवस्था से ली गई थी। अभी हम ये जानते हैं कि गण व्यवस्था क्या थी जो ऋग्वैदिक काल के अंदर थी। गण व्यवस्था एक प्रकार की समिति थी जो निश्चित रूप से घुमंतु प्रवासी राज्यों की एक विशेषता थी। मतलब ये लोग वो थे कि जो गण के अंदर वो लोग थे जो घुमंतु होते थे, मतलब एक तरह से प्रवासी लोग थे, और ये बकरियां भैंस वगैरह पालते थे, गाय वगैरह, और ये युद्ध करते थे कि दूसरे जो स्टेट हैं, मतलब दूसरे जो गण हैं, मतलब जनपद हैं, उनसे जो उनके वहाँ के मवेशी हैं उनको हासिल कर सकें। तो यानी कि एक तरह के घुमंतु लोग थे, ये खाना बदोश टाइप के लोग थे, फिर भी ये युद्ध के टाइम में फौजी बन जाया करते थे ये, लेकिन सैनिक बन के वहाँ पर फिर ये सैनिक का काम करने लग जाया करते थे, जैसे युद्ध के स्थिति के अंदर। इसमें किसी प्रकार का वर्ग भेद नहीं था, मतलब इसमें हर तरह के लोग शामिल थे, छोटी बड़ी जाति का कोई इसमें कोई फ़र्क नहीं था, सब लोग इसमें शामिल थे। इसके सारे सदस्य मवेशी पालक थे जो युद्ध की स्थिति में सैनिक का कार्य करने लग जाते थे। तो हम देख लिया हमने कि ये सारे सारे लोग जो थे मवेशी पालक थे, यानी कि खाना बदोश लोग थे, रहते घूमते फिरते रहते थे ये, और युद्ध की स्थिति में ये सब मिलकर सैनिक का कार्य करने लग जाया करते थे। गण की स्थापना की वजह यह थी कि जो पूर्व वैदिक काल था उसमें जीवन के जो तरीके थे उनको बदलना चाहते थे, क्योंकि उस टाइम तक ये होता है कि मतलब ब्राह्मणों का जोर था उस टाइम, दबदबा था, वर्चस्व था समाज के ऊपर। तो वहाँ पर जो समाज था वो बटा हुआ था चार कास्ट के अंदर, अब ऊपर कास्ट है फिर दूसरी क्लास के अंदर, मतलब कि जो वर्ग थे बटे हुए थे, ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, वैश्य हैं, फिर शूद्र हैं, तो इससे लोग परेशान थे। और फिर जो दूसरे धार्मिक जो क्या कहते हैं आडंबर थे उनसे परेशान थे, क्योंकि इसमें खर्चा ज़्यादा था, क्योंकि अगर मवेशियों का उनको बलि चढ़ानी पड़ती थी बार बार, अब फिर बड़े बड़े यज्ञ करवाओ, तो ये चीज़ों को बदलना चाहते थे। इसकी वजह से उन्होंने गण की स्थापना करी थी कि हम सब लोग मिलके रहेंगे आपस में, सब लोग आराम से काम करेंगे और चीज़ों को हम ठुकरा देंगे। किसी प्रकार का जाति भेदभाव या लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं था, मतलब इनके अंदर जैसे हम पढ़ चुके हैं कोई भेदभाव इनके अंदर नहीं था, किसी प्रकार की अनुवांशिकता भी नहीं थी। ये नहीं था कि अगर बेटा बाप बन गया राजा तो उसका जो बेटा है वो भी राजा बनेगा, ऐसा नहीं, क्योंकि वो लोग चुनते थे रिपब्लिकन राज्यों के अंदर और गण के अंदर भी ऐसे था कि लोगों को चुन के ही लाया जाता था उस समिति के अंदर। और ब्राह्मण काल में क्या था, एक वर्ग विशेष दूसरे वर्ग विशेष पर शासन करता था, क्योंकि वो क्षत्रिय लोग थे, सबसे ऊपर ब्राह्मण थे, क्योंकि ब्राह्मणिक काल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ब्राह्मणों की चलती थी, जैसे उन्होंने कहा लोग उसी चीज़ को फॉलो करने लग जाया करते थे।
पर इसमें ऐसा नहीं था, रिपब्लिकन जो राज्य थे इनके अंदर यहाँ पर लोगों क्योंकि चुनते थे, जो राजा था उसको चुना जाता था, बाकी जो नौ सदस्यों की समिति बनती थी और संस्थाकार इसको कहा जाता था, तो उसके अंदर तो हर तरह के लोग शामिल हुआ करते थे। तो ये हमने जान लिया इसके मेन पॉइंट्स के बारे में। आगे हम देखते हैं चार बड़े महाजनपद। पहला है कौशल, वत्स, अवंती और मगध। अब थोड़ा थोड़ा हम इनके बारे में शॉर्ट में जान लेंगे, क्योंकि अगर बड़ा जाने ज़्यादा जानना चाहेंगे तो उसके लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। कौशल के जो राजा थे महाकौशल, उन्होंने इसकी स्थापना करी। फिर उनके बेटे यहाँ के राजा बने, प्रसेनजीत उनका नाम था। और प्रसेनजीत महात्मा बुद्ध के दोस्त भी थे और उनके अनुयायी भी थे, इसलिए उन्होंने जो बौद्ध धर्म था उसको कौशल का राजधर्म बना दिया था। कौशल ने भी अपने राज्य का विस्तार किया और काशी, शाक्य तथा कमल राज्यों पर कब्जा कर लिया था उन्होंने। कौशल के राजा, ये पहली बात ध्यान रखिएगा कि ये एक राजशाही राज्य है, रिपब्लिकन राज्य ये नहीं है, चार बड़े राज्य हैं क्योंकि ये जनपद नहीं भी पर महाराज्य इसलिए क्यों कहते हैं इनको, क्योंकि यहाँ पर राजा का चलती थी, लोग चुनते नहीं थे यहाँ के राजा को। कौशल के राजा और मगध के राजा के बीच पारिवारिक रिश्ते थे, मतलब व्यवहारिक रिश्ते थे। प्रसेनजीत की बहन बिंबिसार की पत्नी थी और रानी थी वहाँ की, मगध की। हालांकि कौशल एक ताकतवर महाजनपद था, फिर भी इसे मगध द्वारा पराजित कर इस पर कब्जा कर लिया गया। कौशल ताकतवर तो था, मगर प्रसेनजीत के टाइम में ये कमज़ोर हो चुका था, क्योंकि उनके बेटे ने ही उनको गद्दी से हटा दिया था और उनके साथ धोखा भी हुआ था प्रसेनजीत जो थे, क्योंकि फिर इस वजह से वो टूट से गए और एक अच्छे योद्धा भी नहीं साबित हुए थे प्रसेनजीत, क्योंकि इन्होंने संधि कर ली थी अपनी बहन की शादी कराकर बिंबिसार से, और फिर बाद में जो मगध के राजा थे उन्होंने ही कौशल पर हमला करके उसको कब्जा कर लिया था। अगला है वत्स, जो इसकी सीमा है वो लगती है दक्षिणी भाग से कौशल के। राजधानी कौशाम्बी है। इनके राजा थे, जो राजा थे वो छठी शताब्दी पूर्व में उड्डयन बने और वो भी एक महत्वाकांक्षी राजा थे, मतलब वो भी अपनी जो उनकी सीमाएं थी उनको फैलाना चाहते थे। इससे लड़ाई ना हो, क्योंकि बड़े बड़े राज्य उनके बराबर में थे। कौशल भी बड़ा, अवंती भी बड़ा था और मगध भी था, इसलिए उन्होंने व्यवहारिक रिश्ते स्थापित कर लिए थे और अपने राज्य को मजबूत कर दिया था कि ताकि हमारी लड़ाई उनसे ना हो। मगर इसे अवंती के राजा द्वारा पराजित कर इस पर कब्जा कर लिया गया, मतलब इसके ऊपर भी कब्जा कर लिया गया बाद में। कौशल के ऊपर करा था मगध ने और वत्स के ऊपर कर लिया अवंती ने। अब आगे हम अवंती के बारे में देखते हैं। इनके राजा थे मेरांज प्रद्योत्ता। प्रद्योत्ता की स्पेलिंग थोड़ी सी ना लिखने में आती नहीं कंप्यूटर सही से, तो ये एक इस तरह से लिखा जाता है, ऐसे है ये लिखा हुआ प्रद्योत्ता। और ये बिंबिसार के ही समकालीन है, मतलब बिंबिसार भी इनके समय में थे मौजूद और इन्हें ये जो लाइन है ये गलत हो गई है। और आगे जो उनके प्रदोया था बिंबिसार के समकालीन थे और बाद में अवंती का भी अंत हो गया था। अभी हम देखते हैं मगध, ये आज का पटना और बिहार के जो गया है वहाँ का क्षेत्र था और ये गैर आर्याई लोग थे, मतलब आर्यन लोगों से अलग थे। और इनका जब मतलब प्रभुत्व कब बढ़ा, हर्यंक वंश जो था उसके समय। तो दोस्तों ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो की सीरीज़ जो है महाजनपद की। और इसके बारे में अभी मैं और चीज़ें बनाऊँगा, जैसे मगध है इसके बारे में अलग से बनाना पड़ेगा, अवंती, कौशल, वत्स, इनके बारे में अलग अलग से तरीके से वीडियो मैं बनाऊँगा। तो इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। Thank you for watching my video and like और सब्सक्राइब करना ना भूलें।